सिक्स नंबर लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का। माना y बराबर में x प्लस थ्री का स्क्वायर, x प्लस फोर का क्यूब, x प्लस फाइव का पावर फोर, ठीक है। अब लिखते हैं taking taking log both side, दोनों तरफ लॉग लेते हैं। क्या हो जाएगा यहाँ से लॉग y बराबर में लॉग x प्लस थ्री का स्क्वायर, x प्लस फोर का क्यूब और x प्लस फाइव का पावर फोर। अलग अलग करता हूँ यहाँ से, लॉग y बराबर हो जाएगा लॉग x प्लस थ्री का square plus log x plus four का cube plus log x plus five का पावर फोर, सबका पावर नीचे उतरेगा। लॉग y बराबर में two log x plus three plus log यहाँ पे three log x plus four और plus four log x plus five. चलिए अब यहाँ पे मैं डिफ्रेंसिएशन इसका करता हूँ, लिखते हैं differentiating with respect to x। यहाँ पे हो जाएगा वन बाई वाई इंटू में d y by d x, यहाँ देखो टू इंटू में one by x plus three और plus three into one by x plus four और plus four into one by x plus five. चलिए y को इधर लाके मल्टीप्लाई करते हैं और y का वैल्यू भी रख देते हैं। D y by d x बराबर y, y, y का वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा आपका x प्लस थ्री का square into x plus four का क्यूब और इंटू में x प्लस फोर फाइव का पावर फोर, यही ना होगा, और ब्रैकेट के अंदर two by x plus three, three by x plus four और four by x plus five. इतना भी छोड़ सकते हैं, लेकिन आपके बुक में इसको थोड़ा सा सॉल्व कर दिया है तो मैं इसे सॉल्व कर देता हूं, क्या प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत नहीं है। x प्लस थ्री का स्क्वायर x प्लस फोर का क्यूब और इंटू x प्लस फाइव का पावर फोर, अंदर एलसीएम ले लिया है तो चलिए अंदर हम लोग एलसीएम लेते हैं। x plus three into x plus four into x plus five, ध्यान से इंटू करना। यहाँ देखो टू है, इसमें से भाग करोगे यह दोनों बचेगा और यह दोनों जाके दो से गुना कर जाएगा, तो इन दोनों में मैं गुना करके ही यहाँ लिखता हूँ एक्स स्क्वायर प्लस का नाइन एक्स और प्लस का बीस, ठीक है, मैं इन दोनों में गुना करके ही यहाँ पे लिखा हूँ, ठीक है। प्लस थ्री प्लस में थ्री इंटू, देखो इसमें भाग करोगे यह कट जाएगा, इसमें और इसमें गुना करके यहाँ लिखना होगा, तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में आठ एक्स प्लस में पंद्रह, ठीक है, फिर प्लस फोर इंटू, देखो इसमें से भाग करोगे इन दोनों में यहाँ गुना करके लिखो एक्स स्क्वायर प्लस में सात एक्स प्लस में बारह। चलिए सॉल्व करते हैं, तो देखो ना यहाँ पे एक एक कट जाएंगे इनसे, यह कट जाएगा, यहाँ कटेगा तो स्क्वायर बचेगा, यहाँ यह कटेगा तो यहाँ क्यूब बचेगा। तो हो जाएगा आपका x प्लस थ्री इंटू में x प्लस फोर का स्क्वायर और x प्लस फाइव का क्यूब ब्रैकेट के अंदर यहाँ सॉल्व करते हैं। तो हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर प्लस में एटीन एक्स और प्लस में फोर्टी, ठीक है, और plus three x square plus में आठ तिया चौबीस हो जाएगा, चौबीस एक्स और प्लस में पंद्रह तिया पैंतालीस प्लस चार एक्स स्क्वायर प्लस में सौ चौक अट्ठाईस एक्स अट्ठाईस एक्स और प्लस बारह चौक अड़तालीस। चलिए अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दो, तो यहाँ से हमारा d y by d x निकल जाएगा। क्या हो जाएगा, x plus three into x plus four का square into x plus five का क्यूब, ठीक है, अंदर खाली जोड़ लेना है, जोड़ लीजिए। तो यहाँ तो दो एक्स स्क्वायर तीन पाँच और पाँच और चार नौ, नौ, नौ एक्स स्क्वायर, यहाँ देखो अट्ठारह है, चौबीस है और अट्ठाईस है, तो देखो ना इन तीनों को जोड़ लेते हैं, तो तीनों को जोड़ लो आपका सत्तर एक्स हो जाएगा, चालीस है, पैंतालीस है, तो ये पचासी और पचासी में अड़तालीस जुड़ गया, तो यहाँ एक सौ तैंतीस हो जाएगा, यही आपका आंसर आ जाएगा। तो इस वीडियो में मैं यहीं पे, क्योंकि आपको एक्सरसाइज ये कंप्लीट हो गया, तो इस वीडियो को मैं यहीं पे इन करता हूँ। प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक शेयर करेंगे, और इससे रिलेटेड जो भी आपको वीडियो देखना होगा सीधे डिस्क्रिप्शन में जाना, आपको पूरे बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thanks for watching the video, और कॉमेंट करके जरूर बताया करो कि हमारे चैनल के वीडियो आपको कैसे लगते हैं।